कुटी जीले की खबरों के साथ मैं गुंजन कुमार जैसा कि आप जानते हैं की मैं कुटी जीले की तमाम छोटी बड़ी खबरों के साथ आपके समग सुपस्तित होता हूं आईज की बड़ी खबरों का सुरुवात करते हुए बता दे की खुटी के बैंक आउप इंडिया यानी खुटी के मुख्य सहर में एक बुजूर्ग से 15,000 रुपय की छिनताई कर ली गई राफ्द जानकारी के नुसार बता दे की बुजूर्ग उदैराम बैंक से 15,000 रुपय की निकासी करव अपस घर लोड रहे थे तभी अज्यात बदमसों ने उनसे कुछ बात चीत में उन्हें उलजा कर जबरन उनके पॉकेट में हाट डाल कर पैसे निकाल लिये पहले में आपको एक बड़ी जानकारी और दे दूँ कि आज से लगभग एक सप्ता पूर्व एक नीजी अखबार की संपादक की पतनी से अग्यात ठग ने लगभग 5 लाक रुपय की गहना के ठगी कर ली जिसकी जाँच पुलीस द्वारा जारी है और इस पूरे मामले पर अगर बात करें तो खुटी में ठग कागिरो सक्रिये है इस विशे पर विशेज ध्यान देने की जरूरत है तादे की बुजूर्ग उदाईराम जो खुटी के खुटी टोली निवासी है उन्होंने हमसे बातचीत के करें में क्या कुछ कहा घटना करें में कैसे क्या कुछ बताया वो मैं सीधे उनकी बातों को ही आपको सुनवाता हूँ वहीं अगली खबर अड़की पर खंट चेतर से है जहां अड़की परखंट चेतर के स्वास्तोप के अंदर पर स्वास्त विभाग के द्वारा बड़ी लापारवाई देखने को मिलिये स्वास्तोप के अंदर पर एक डिलिबरी पेसेंट को भरती कर आया गया था जहां प्रसब होने के बाद डॉक्टरों ने उन्हें तीन से चार घंटे के अंदर ही छुट्टी देकर घर भेज दिया जहां घर पहुँचने के बाद महिला की स्थिती बिगड़ने लेगी बिगड़ती तबियत को देखते हुए उनके परिवार वालों ने उन्हें आनन फानन में सदर हॉस्पिटल खुटी पहुचाया जहां इलाइच के बाद अब उनका तबियत सही है वहीं इस बात पर देखना ये है कि स्वास्थिभाग की इस लापारवाही पर आगे क्या कारिवाही होती है वहीं अगली खबरों में बता दे कि जिला परसासन के परियास से महिला समोह द्वारा लगतार अच्छे कारियों को अंजाम दिया जा रहा है इसी करम में बता दे कि जिले के अलग-अलग छेतरों में महिला किसानों द्वारा गेंदा फूल के अच्छी खेती की गई है इसी करम में यह भी बता दे कि गेंदा फूल का माला और फूल त्यों हार के दिनों में मार्केट में काफी ज़्यादा मांग रहती है साथ ही उसका उचीत मुल्य भी प्राप्त होता है जिसके तहत महिला किसानों को अच्छी आमदनी भी प्राप्त हो जाएगी वहीं अगली खबरों में बता दे की समानालाय के सभागार में खुटी जिले के सभी बैंक परबंदकों के साथ एक विसेश बैठक कायोजन के आ गया जिसमें उपायुक्त ने बैंक परबंदक को निर्देश दिया कि जिले के सभी योग्य किसानों को के सिसी के तहत रीन उपलवद कराया जाए ये थे खुटी जीले की बड़ी खबर खुटी जीले की खबरों से अबडेट रहने के लिए हमारे साथ जोड़ें और न्यूज चैनल को न्यूज गुंजन को जरूर सब्सक्राइब करें